तो आप भी solar panel का इस्तेमाल करते हो और आपके घर का बिजली बिल उतना ही आ रहा है जितना solar इस्तेमाल करने से पहले आता था। मतलब कि आपको solar panel लगाने का कोई बेनिफिट नहीं समझ में आ रहा है तो ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिएगा। इसका पूरा कारण है कि आप अपने solar panel का सही से इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, जिसकी वजह से आपके घर का बिजली बिल उतना ही आ रहा है जितना solar इस्तेमाल करने से पहले आता था। तो आज के इस video me ham apko पूरा प्रोसेस बताएंगे कि कैसे आपको solar panel का इस्तेमाल करना है और आपको अपने घर की बिजली बिल को कम करना है। देखिए, चाहे आप 100 वाट solar इस्तेमाल करते हो या फिर 10 किलो वाट solar इस्तेमाल करते हो, हम आपको ऐसा प्रोसेस आपको बताएंगे जिससे आपके घर का बिजली बिल अगर आप चाहें तो ज़ीरो रुपये भी कर सकते हो या फिर आप चाहें तो 50% भी कम कर सकते हो। ओके, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और आपको बताते हैं। सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि solar panel काम कैसे करता है। देखिए, solar panel जो है वो डीसी करंट जनरेट करता है हमारी बैटरी को सप्लाई करने के लिए, मतलब कि solar से हमारी बैटरी में करंट आती है और बैटरी द्वारा और बैटरी हमारा कनेक्ट रहता है यूपीएस से, इन्वर्टर से, और इन्वर्टर से हमारे घर का पूरा लोड चलता है। तो ये प्रोसेस जो है इसके थ्रू हम अपने घर का बिजली बिल को कम कर सकते हैं। अब इसमें हमें क्या करना है कि पूरा हमें solar battery और इन्वर्टर का यूज़ करना है और मेन जो हमारे घर का इलेक्ट्रिसिटी है उसको इस्तेमाल नहीं करना है। अब मेन इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल नहीं करेंगे तभी तो हमारे घर की बिजली बिल नहीं आएगी, या फिर आएगी भी अगर थोड़े समय के लिए हम इस्तेमाल भी करते हैं तो कम आएगी। तो यही प्रोसेस है, हम अपने ज़्यादा से ज़्यादा हम अपने इन्वर्टर का इस्तेमाल करें, solar panel का इस्तेमाल करें और, और इलेक्ट्रिसिटी जो है उसका इस्तेमाल हम नहीं करें। तो अब हम आपको बताते हैं कि कैसे हम solar battery और इन्वर्टर का इस्तेमाल करें और मेन बिजली का इस्तेमाल हम नहीं करें। देखिए दोस्तों, उसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें solar के साथ solar यूपीएस परचेस करना है। अगर आप एमपीपीटी टेक्नोलॉजी वाला यूपीएस परचेस करते हो तो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट रहेगा। अब एमपीपीटी टेक्नोलॉजी क्या है हम आपको बता देते हैं। अब एमपीपीटी टेक्नोलॉजी में एक बहुत ही शानदार फीचर्स देखने को मिलता है जो कि मुझे बहुत पसंद आया और ये बहुत लोग को भी पसंद आएगा, आपको भी, और ये आपको भी पसंद आएगा। और ये चीज़ जो है आपके घर का बिजली बिल बचाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। देखिए दोस्तों, क्या होता है कि सपोज हमारा solar panel हमारी बैटरी को चार्ज कर रहा है और हमारा बैटरी जैसे ही फुल चार्ज होता है और उस समय भी solar panel से करंट मिल रही है, भले हमारी बैटरी को मिले चाहे नहीं मिले, अगर हमारी बैटरी फुल चार्ज हो जाती है तो बैटरी को करंट सप्लाई करना solar panel बंद करता है, लेकिन वो करंट जनरेट करते रहता है और यूपीएस तक जाता है। ओके, अब दोस्तों एमपीपीटी जो यूपीएस है वो क्या करेगा, हमारे घर का मेन सप्लाई जो है, जो इलेक्ट्रिसिटी से पहले हमारे घर का सारा लोड चल रहा था उसको ही ये डिस्कनेक्ट कर देगा। मतलब कि घर का सारा इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाला डिवाइस को ये मेन सप्लाई को ही डिस्कनेक्ट कर देगा और घर का सारा लोड जो है अपने यूपीएस से ही, अपने इन्वर्टर से ही चलाने लगेगा।
और ये जब और ये तब तक चलाएगा जब तक सूरज की रोशनी हमारे solar panel पर मिलती रहेगी। मतलब इसके बारे में आप समझे तो solar से जब तक करंट मिलते रहेगी तब तक ये आपके घर का सारा लोड जो है अपनी बैटरी से ही चलाएगा, आपके solar panel से ही चलाएगा। और इसका ये बहुत ही सही इस्तेमाल करता है। सपोज यह मान के चलते हैं कि हमारी बैटरी फुल चार्ज हो चुकी है, फिर भी हमारा solar panel करंट तो बना रहा है लेकिन हम उसका इस्तेमाल ही नहीं कर रहे हैं, तो, तो बिजली बिल तो ज़्यादा आएगी ही आएगी। तो इस वजह से हमारा बैटरी फुल चार्ज होने के बाद हमारे घर का मेन सप्लाई को डिस्कनेक्ट कर देता है और सारा लोड जो है इन्वर्टर से ही चलाने लगता है। ये दोस्तों इवनिंग के छः बजे तक, यानी कि सूरज यानी कि solar panel से जितना करंट मिल जितना देर करंट मिलेगा उतना देर हमारे घर का लोड चलाएगा। तो यानी कि लगभग हम सोचें तो सुबह छः बजे से लेकर के शाम को छः बजे तक ये हमारे घर का पूरा लोड चलाएगा। और एटलीस्ट अगर सुबह से छः से शाम शाम को छः बजे तक चलाएगा तो 50 परसेंट हमारे घर का बिजली बिल एकदम नहीं आने वाला है। मतलब कि 50 परसेंट हमारे घर का बिजली बिल जो है वो कम ही आएगा। और शाम के टाइम में मेन सप्लाई अपने आप ऑन हो जाएगा जब सूरज जब solar panel करंट बनाना बंद कर देगा। ओके गाइज, तो ये फीचर्स मुझे बहुत शानदार लगा, आई होप कि आपको भी अच्छा लगा होगा। ओके, फिर भी दोस्तों अगर आपके पास एमपीपीटी टेक्नोलॉजी वाला कोई solar यूपीएस नहीं है तब भी हम आपको बताते हैं कि आपको क्या करना है। उसके लिए आपको MPPT solar charge controller purchase करना है। अब MPPT solar charge controller same यही काम करता है जो एमपीपीटी यूपीएस करेगा। ओके गाइस, लेकिन अगर आप एमपीपीटी solar यूपीएस परचेस करते हो चाहे solar चार्ज कंट्रोलर यूपीएस करते हो तो आपको पैसे जो है ज़्यादा खर्च करने पड़ जाएंगे। लेकिन आप सोच रहे हो कि पैसे हमें नहीं खर्च करना है तो भी हम आपको एक बेस्ट तरीका बताते हैं आपको क्या करना है। उसके लिए आपको मैनुअली आपको क्या करना है, मेन सप्लाई को डिस्कनेक्ट करना है और मेन सप्लाई को ऑन करना है टाइम टू टाइम। उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपका solar panel लगभग छः बजे से काम करना शुरू करता है, छः बजे से करंट बनाना शुरू करता है, शाम को छः बजे तक करंट बनाते रहता है। अब सुबह के टाइम में क्या करना है, मेन सप्लाई जहां पर हमारे घर का मीटर लगा हुआ होता है वहां पे एक एमसीबी लगा हुआ होता है, वहीं से जा करके एमसीबी को एमसीबी से पावर सप्लाई का डिस्कनेक्ट कर देना है, या फिर एमसीबी नहीं है तो चेंजर जरूर लगा होगा आपके घर में, तो वहीं से आपको अपने घर का पावर सप्लाई डिस्कनेक्ट कर देना है। उसके बाद क्या होगा कि पावर सप्लाई जैसे ही डिस्कनेक्ट होगा तो आपके घर का सारा लोड जो है आपके इन्वर्टर से ही चलने लगेगा। इन्वर्टर को ऑन करने के बाद आपके घर का सारा लोड इन्वर्टर से ही चलने लगेगा। शाम के छह बजे तक आपके घर का सारा लोड इन्वर्टर से ही चलाएं। उसके बाद क्या करें, मेन सप्लाई को जो आपने डिस्कनेक्ट किया था एमसीबी से या फिर चेंजर से, उसको फिर से आप ऑन कर दें। तो इससे क्या होगा कि सुबह से शाम तक आप आपने अपने घर का सारा लोड जो है अपने इन्वर्टर से चलाया और और इन्वर्टर हमारा चार्ज ऑलरेडी हो रहा है हमारे solar panel से और इन्वर्टर से हम लोड भी चला रहे हैं, तो इसमें हम 50 परसेंट बिजली बिल को हम कम कर पा रहे हैं। ओके, और रात के टाइम में हम बिजली का इस्तेमाल कर रहे हैं और दिन के टाइम में हम solar panel का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इस तरह से हम 50 परसेंट बिजली बिल को कम कर सकते हैं। ओके गाइस, तो ये था कुछ बेहतरीन टिप्स solar panel इस्तेमाल करने का। उम्मीद करते हैं इस video में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट करें। अभी तक इस video को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक करके चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें।